नमस्कार साथियो दूर दरश्टी घ्यान यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो साथियो आज हम बात करेंगे 11 अपरेल 2021 वार रविवार के पंचांग के बारे में तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप से कुछ हाग रह करना चाहूंगा अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और बगल में आए बैल आइकन को जरूर दबाएं ताकि कोई नई वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंशता रहे तो आईए जानते हैं क्या कुछ रहने वाला है आज के पंचांग में बात करें आज की तिथी की तो तिथी है चतुरदशी अब बात करते हैं आज के शुब मूरत की तो शुब मूरत के अंतरगत अभीजीत मूरत का समय है ग्यारा बज के चोंतिस मिनट से बारा बज के चोविस मिनट तक विजय मूरत का समय है दो बज के चैं मिनट से दो बज के चपन मिनट तक गोधुली मूरत का समय है चैं बज के चैं मिनट से चैं बज के तीस मिनट तक साइकाल संध्या मूरत का समय है 6 बज के 19 मिनट से 7 बज के 27 मिनट तक निशिता मूरत का समय है रात 11 बज के 36 मिनट से 12 बज के 21 मिनट तक ब्रह्म मूरत का समय है 12 अपरेल सुबह 4 बज के 8 मिनट से 4 बज के 53 मिनट तक प्राते संध्या का समय है 12 अप्रेल सुबह 4 बज़ के 30 मिनट से 5 बज़ के 38 मिनट तक अब बात करते हैं आज के अशुब मूरत की तो अशुब मूरत के अंतरगत दुष्ट मूरत का समय है 4 बज़ के 37 मिनट से 5 बज़ के 28 मिनट तक कालवेला का समय है 11.34-12.24 मिनट तक गुलिक काल का समय है 3.09-4.43 मिनट तक यमगंड का समय है 11.69 मिनट से 1.34 मिनट तक गंड मूल का समय है 8.58 मिनट से 5.38 मिनट 12 अपरैल सुबeh तक अब बात करते हैं आज के वर्त और त्यों हार की तो आज है दर्स अमावस्या और अन्वाधान तो साथियों यह था आज का पंचांग आशा करते हैं हमारी द्वारा दी गई जान करें आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल को सबस्क्राइब करना विल्कुल भी ना भूले